बिस्मिल्लाहिर रह्मान रिर्वाहीम, अस्सलाम आलेकुम आज हम डिसक्स करेंगे माइटो कॉंड्रिया माइटो कॉंड्रिया, इंपोर्टन्ट आपने बात इसमें याद रखनी है इस इस काल्ड पावर हाउस अफ सेल पावर उसका काम क्या है? इनर्जी प्रवाइड करना तो सेल में जितनी भी इनर्जी की प्रोडक्शन है और सेल तो जितनी भी इनर्जी की जरूरत है वो कौन प्रवाइड कर रहा है? वो माइटो कॉंड्रिया प्रवाइड कर रहा है अच्छा अब इसके आते हैं structure की तरफ mitochondria जो उनसा है इसकी ये double membrane होती है double membrane होती है इसकी जो उनसी outer membrane होती है ये वाली outer membrane है that is smooth outer membrane क्या है? बिल्कुल smooth है जबकि जो उनसी इसकी inner membrane है ये वाली ये inner membrane है inner membrane forms in foldings इसके अंदर ये foldings होती है in foldings होती है ठीक है जी? outer membrane smooth है inner membrane in foldings है इस जो उनसी ये वाली in foldings है इन in foldings को हम कहते है crystal है फर्सकर ये एक in folding है तो इसका नाम हमने रख दिया है क्रिस्टे अच्छा इससे मिलता जूलता लफज हमने पिछले lecture में पढ़ा था उसका नाम था sister ने sister ना क्या था? endoplasmic reticulum की जो उनसी membrane होती है जो के उसको separate करती है cytoplasm से उसको हम कहते थे sister ने crystal क्या है? inner membrane की in foldings उसको हम कहते है crystal अच्छा जी अब ये जो उनसी in foldings है इनके उपर ये knob like structures present होते हैं knob like structures present on the inner membranes on the cristae इन knob like structures हो हम कहते हैं F1 particles ठीक है जी? अच्छा तीसरी बात इसमें ये याद रखने वाली है इसके जो उनसा matrix होता है ये matrix ये जो उनसी इसके अंदर जो चीज़े पढ़ी है इसको matrix कहते है अब इसके matrix में क्या होता है? एक तो ribosomes present होते है और दूसरा क्या होता है? DNA present होता है फ़र्स करें ये DNA पढ़ा हुआ है और ये जो उनसे dotted मैंने चीज़ें बनाई है इनको हम कहते हैं ribosomes इसके matrix में ये देखें ये DNA और ये dots जो उनसे हैं ये ribosomes हैं अब अगर ribosomes इसके अंदर present है तो जहर इसी बात है फिर ribosomes का function क्या प्रोटीन की synthesis करवाना तो इन में भी protein synthesis होती है अगर DNA present है DNA जो उनसे है वो genetic material है अगर DNA present है तो इसका मतलब क्या है ये self-replicating है ये खुद बखुद एक से दो, दो से चार, चार से आठ में divide हो सकता है सो mitochondria का होगा वो self-replicating organelle हो जाएगा और इसमें protein synthesis भी होगी इसके matrix में इसके लावा और क्या चीज़ें present होती है इस mitochondria के अंदर होते हैं हमारे पास enzymes भी होते हैं mooi और co-enzymes भी होते हैं जो enzymes को assist करवाते हैं जो enzymes के साथ assistance करते हैं उसको हम क्याहते हैm Sometimes अब enzymes भी present हैं और co-enzymes भी present हैं अब यह जो नसे enzymes और co-enzymes इसके अंदर present हैं, यह help करते हैं body के different processes में, किन processes में यह help करते हैं, वो है crab cycle में, वो aerobic respiration में और fatty acid metabolism में दुबारा से करते हैं, mitochondria powerhouse of cell, जितनी भी energy मिलेगी इसी powerhouse से मिलेगी cell को, इसका structure में क्या है, outer membrane, smooth inner membrane, infoldings बनी हुई है, इन infoldings को क्या कहते हैं, criste, criste के उपर क्या बढ़ा होता है, particles होते है, knob like particles होते है, उनका हम कहते है F1 particles, इसका अंदर वाला जितना भी यह सारा portion है, इ इसमें क्या present होता है, ribosomes, DNA, ribosomes हैं तो उन्हेंने क्या करवानी है, protein की synthesis, DNA है, genetic material है, तो यह replication करवाएगा, self-replicating organally है, यह वाला, यह high yield है, self-replicating organally, mitochondria, तीसरा इसमें इसी matrix के अंदर enzymes और co-enzyme पर रहे होते हैं, जो के helpful होते हैं, criste cycle में, aerobic respiration में, और fatty acid metabolism में, और इनी processes की वज़ा से energy पैदा होती है, in the form of ATP, जिसको body use करते हैं, energy packets होते हैं, जिसको use करते हैं, body use करते हैं, these energy packets are produced in the form of ATP, एक और चीज़ जो याद रखने वाली हैं, भी हमारी body के जितने भी powerful muscles है न, उनमें mitochondria की मिकदार ज्यादा होगी, they will be more in number, मसल्ड़ा ये हमारे biceps हैं, इनमें mitochondria की जौनसी होती है, number ज्यादा होता है, as compared to this ear muscle, इनमें mitochondria बहुत काम होगे, जितने भी powerful muscles हैं, जो हमें हमारे daily routine में helpful करते हैं, जिनसे हम power work करते हैं, उनमें mitochondria ज्यादा होते हैं, और जितने भी इस तरह के मसल्स हैं जो के कम यूज होते हैं जिनको हम कम यूज करते हैं उनमें माइटो कॉंड्रिया कम होते हैं